Hello and welcome to 100% maths. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का चैप्टर नंबर वन real numbers. हम ये चैप्टर जो है वो मैंने डिटेल्ड में अपनी जो चैनल पे ऑलरेडी कर रखा है, बट उसमें मैंने NCERT Solutions कभी नहीं प्रोवाइड किए। तो आज इस वीडियो में मैं आपको प्रोवाइड करूंगी NCERT Solutions fully solved और फुल detailed explanation के साथ। पूरे चैप्टर के हैं ये। आपको बहुत अच्छे तरीके से कॉपी और पेन लेकर मेरे साथ साथ इनको प्रैक्टिस करना है, तभी ये आपको आ पाएंगे। तो आज से स्टार्ट करते हैं हम अपना चैप्टर नंबर वन real numbers. तो ये वीडियो जो है वो क्लास टेंथ के इस सेशन के बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को लास्ट तक, एंड तक ज़रूर देखिएगा। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। So starting with NCERT exercise 1.1, इसमें है use Euclid's division algorithm to find HCF of. तो सबसे पहले यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिथम का जो बेसिक है उसका वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। क्वेश्चंस NCERT के हम यहाँ सॉल्व करेंगे। तो यहाँ से सबसे पहले 135 एंड 225, तो यहाँ से कैसे ही यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिथम लगता है, सबसे पहले 225 को अंदर रखेंगे और 135 को बाहर रखेंगे, ठीक है। इस तरह से डिवीजन प्रोसेस जैसे हमारा स्टार्ट होता है वैसे स्टार्ट करेंगे। वन पे जाएगा, 135, 90 बच गया, ठीक है। अब ये इससे छोटा है तो आगे कैसे करना है, यहाँ पर फिर से ये डिवाइड का साइन लगाना है और ये जो आपका डिवीज़र है इसको आपने यहाँ पर अंदर लिखना है, ठीक है। ये वाला जो डिवीज़र है वो यहाँ लिखना है। अब 90 टू ज़ा वन एटी होता है तो वन पे जाएगा ये भी 90, देन 45 रह गया। फिर से ये 45 90 से छोटा है, सो आपने क्या करना है, ये वाला जो 90 है वो यहाँ पर आ जाएगा, मतलब ये इसका डिवीज़र था तो ये यहाँ पर आ जाएगा। 45 टू ज़ा 90, तब तक करना है जब तक नीचे ज़ीरो ना आ जाए या क्रॉस ना आ जाए, ठीक है। तो यहाँ पर ये आ गया। तो एच सी एफ क्या होता है, this is our HCF, तो this is our HCF in this particular question, right. अब इसकी जो स्टेटमेंट्स होती हैं वो बुक्स में आपको इस तरह से लिखनी होंगी। वो कैसे होती हैं, बेसिकली जो हमारा फॉर्मूला होता है वो होता है dividend is equal to divisor multiply by quotient plus remainder, है ना। यही कहती है आपकी डिवीजन एल्गोरिदम भी। तो आपका बेसिकली ये क्या है, डिविडेंड है, ठीक है। ये क्या है आपका डिवीज़र है और ये क्या है आपका क्वोशेंट है और 90 आपका क्या है, रिमाइंडर है फर्स्ट वाले के लिए। तो इसको लिखना कैसे होता है एक बता देती हूँ फर्स्ट क्वेश्चन के लिए। जैसे फर्स्ट इक्वेशन कैसे बनेगी, 225 is equal to divisor multiply by quotient. Divisor multiply by quotient मतलब 135 मल्टीप्लाई बाय 1 प्लस 90 रिमाइंडर। तो ये पहले के लिए इक्वेशन बन गई। दूसरे के लिए कैसे बनेगी, 135 is equal to 90 multiply by 1 plus 45, remainder है उसका, ठीक है। तीसरे के लिए कैसे बनेगी, 90 is equal to 45 multiply by 2 plus remainder कितना है, 0 है, क्रॉस था ना यहाँ पे तो 0 है। तो ये बेसिकली तीन इक्वेशंस हैं। कई बच्चे जो होते हैं वो इसको सीधे इस तरह से भी सॉल्व कर लेते हैं, पर बेटर इज अगर आप इस तरह से सॉल्व करें और फिर इक्वेशंस आप इस तरह से लिख सकते हैं। और ये होता है हमारा एच सी एफ होता है, जो लास्ट डिवीज़र होता है दैट इज़ योर एच सी एफ। इस तरह से हम यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिथम के थ्रू इनको सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट आ गया 196 एंड थ्री एट टू डबल, अ, डबल टू जीरो। तो उसको स्टार्ट करते हैं, थ्री एट डबल टू जीरो को अंदर रखते हैं और 196 को बाहर रखते हैं। तो 196, 196 इसके नीचे आ जाएगा, तो ये बच गया 12 में से 6 गए 6, देन वी हैव 17 में से 9 गए 8, और यहाँ से बच गया मेरे पास 1, 186 आ गया। अब ये जो 2 है इसको नीचे उतार लेंगे, जब तक क्योंकि बड़ा था नंबर इसलिए इस तरह से किया है। अब इसको 9 पे करेंगे तो 1764 आ जाएगा। 196 मल्टीप्लाई बाय 9, वन नाइन, सेवन सिक्स फोर होता है। 12 में से 4 निकाले 8, देन 15 में से 6 निकाले 9, और ये आ गया 0 आ गया, ठीक है। यहाँ से फिर से 0 नीचे उतारा, अभी भी नंबर जो है वो इससे बड़ा ही है, तो नाइनटी नाइन, वन नाइन्टी सिक्स फाइव ज़ा क्या होता है, वन नाइन नाइन एट्टी होता है, तो क्रॉस आ गया। तो ये तो सीधा ही सॉल्व हो गया। तो हमारा एच सी एफ क्या आ गया इसके लिए 196, क्योंकि डिवीज़र जो है वो चेंज ही नहीं हुआ, इसलिए ये आपका क्या है, एच सी एफ है, ठीक है। कई बार नंबर बड़े होते हैं तो सिंपल डिवीजन प्रोसेस से भी ये सॉल्व हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 867 एंड 255, सो 255 और 867 इस तरह से लिखेंगे। सो 255 को पहले हम 3 पे करेंगे तो 765 इसे छोटा लेना है। अब 7 में से 5 गए 2, देन 6 में से 6 गए 0, वी हैव 102 हेयर। अब 102 इससे छोटा हो गया, तो अब क्या करना है, फिर से वैसा प्रोसेस करना है जैसे फर्स्ट पार्ट में किया था। 255 को अंदर लिख लिया, 102 ज़ा 204, ठीक है, 1 और यहाँ पर 51 आ गया, ठीक है, छोटा हो गया। आगे 102 को यहाँ ले आओ, 102 को, तो 51 टू ज़ा 102, क्रॉस आ गया। तो एच सी एफ क्या आया इस केस में, लास्ट डिवीज़र क्या था आपका 51। So this is the required answer of this question. So moving to NCERT exercise 1.1 का question number 2, this is based on Euclid's division lemma, जो कि बच्चों को बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट लगता है। इसका जो पूरा डिटेल्ड वीडियो है मैंने आपको लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको जाकर आप ज़रूर देखिए, तभी आपको क्लियर हो पाएगा और तभी आप भूलेंगे भी नहीं, क्योंकि उसको मैंने एग्जाम्पल के साथ एक्सप्लेन किया गया है उस वीडियो में, ठीक है। अब हम NCERT solution कर लेते हैं इसका, थोड़ा सा डिटेल में इसमें यहाँ पर बता देती हूँ आपको।
Show that any positive odd integer is of the form 6q plus 1, 6q plus 3 और 6q plus 5 where q is some integer. तो पहले देख लेते हैं यूक्लिड डिवीजन लेमा कहता क्या है। यूक्लिड डिवीजन लेमा कहता है a is equal to b q plus r, और जो r की वैल्यू है वो 0 और b के बीच में लाई करती है। अब इसका मतलब क्या है, अब देखो जैसे सपोज करो a को हमने b से डिवाइड किया, a को b से डिवाइड किया, कोशंट है ये रिमाइंडर है, ठीक है। नॉर्मली हमारा जो फॉर्मूला होता है वो क्या कहता है, dividend is equals to divisor multiply by quotient plus remainder, यही कहता है, ठीक है। अब ये क्या है, डिविडेंड है, ये क्या है, डिवीजर है, this is quotient and this is remainder. इसमें पुट करके देखो डिविडेंड क्या था, ये वाला a is equal to divisor क्या था b, कोशेंट क्या था q, रिमाइंडर क्या था r। बन गई ये चीज़, यहाँ से बनाई गई है ये चीज़। और कंडीशन क्यों दी गई है r की, जो रिमाइंडर होता है उसकी वैल्यू ज़ीरो और लेस देन b होती है। लेट अस से हमने कोई इंटीजर को डिवाइड किया, फाइव को डिवाइड करते हैं टू के साथ, ठीक है, टू टू ज़ा फोर वन, ठीक है। आगे इसकी डिवीजन क्यों नहीं करते, क्यों नहीं करते, क्योंकि जो रिमाइंडर की वैल्यू है वो देखो लेस देन बी आ गई है, आ गई है ना। या तो रिमाइंडर की वैल्यू ज़ीरो होती है, ठीक है, ज़ीरो या फिर लेस देन बी होनी चाहिए, ठीक है। अब ये केस देख लो, टू को फोर से डिवाइड करो, फोर को टू से डिवाइड करो, रिमाइंडर यहाँ पे क्या आ गया, ज़ीरो आ गया। तो उस केस में हम वहाँ स्टॉप करेंगे जहाँ पर रिमाइंडर की वैल्यू लेस देन बी है, या फिर रिमाइंडर की वैल्यू क्या है, ज़ीरो है। So this is the basic concept of Euclid's division lemma. अब क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। अब यहाँ पर b की वैल्यू क्या है, सिक्स है, क्योंकि q सिक्स क्यू है तो सिक्स, सिक्स वैल्यू है b की, ठीक है। यानी कि यहाँ पर r की वैल्यू ज़ीरो से लेके सिक्स के बीच में लाई करेगी। तो what are the possible values of, uh, r, zero one two three four five. Six नहीं लिखना क्योंकि लेस देन सिक्स है, ठीक है। ज़ीरो लिखना है क्योंकि यहाँ पर इक्वल टू का साइन है, क्योंकि ज़ीरो भी हो सकता है ना रिमाइंडर, तो zero one two three four five, right. अब ये निकाल लिया सबसे पहले क्वेश्चन को देख के। अब इसमें पुट करो, वैल्यू पुट करोगे, सबसे पहले b की वैल्यू क्या है, सिक्स है, तो सिक्स क्यू प्लस आर की वैल्यू पहले ज़ीरो पुट करो तो सिक्स क्यू आ जाएगा, वन पुट करोगे तो सिक्स क्यू प्लस वन आ जाएगा, six q plus two, six q plus three, six q plus four, six q plus five. ये हमने सारी आर की वैल्यूज़ पुट करने के बाद ए की पॉसिबल वैल्यूज़ निकाली हैं। तो these are the possible values of A. अब हमें दिख रहा है कि ये जो सिक्स क्यू है, सिक्स क्यू प्लस टू है और सिक्स क्यू प्लस फोर है, है ना, इसमें इवन इंटीजर एक तो ऐड हो रहे हैं और ये जो क्यू है इसको मल्टीप्लाई किया गया है इवन इंटीजर के साथ। तो ये सारे क्या हैं, these are all divisible by two. Obviously सी बात है, सिक्स को आप किसी के साथ भी मल्टीप्लाई करके देख लो, ट्वेल्व आ जाएगा, एटीन आ जाएगा, Everything is divisible by two, यानी कि ये क्या है, इवन इंटीजर है। तो हमारे पास लेफ्ट क्या रह गया, six q plus one, six q plus three, six q plus five. इसके केस में क्या आएंगे, ऑड इंटीजर आएंगे। सो ए की वैल्यू है six q plus one, six q plus three, six q plus five. इस केस में क्या आएंगे, पॉजिटिव ऑड इंटीजर आएंगे। तो यही तो उसने पूछा था कि पढ़ो दोबारा से question, show that any positive odd integer is of the form. कोई भी पॉजिटिव ऑड इंटीजर जो है वो इसी फॉर्म का होना चाहिए। तो हम लिखेंगे so the positive odd integer will be of the form six q plus one, six q plus three, six q plus five. ये कभी भी एक बार में नहीं आएंगे और लिख लिख कर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और ज़रा सा कॉन्सेप्ट जो है वो उसको थोड़ा सा लर्न करके और थोड़ा सा समझ के इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। Moving to question number 3, यहाँ पर है an army contingent of 616 members is to march behind an army band of 32 members in a parade. तो 616 मेंबर्स को 32 मेंबर्स के पीछे आर्मी बैंड में परेड करनी है। Two groups are to be march in same number of columns. दो ग्रुप्स बना के सेम नंबर कॉलम्स में चलना है। What is the maximum number of columns in which they can march? Same number of columns होने चाहिए और कितने मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम्स हो सकते हैं। तो हमें क्या गिवन है, 616 मेंबर्स और 32 मेंबर्स। तो इन दोनों का एच सी एफ फाइंड आउट कर लेते हैं। So we have to find in this question H C F of 616 and 32। तो स्टार्ट करते हैं, 616 को अंदर रखेंगे, 32 को बाहर। तो सर सबसे पहले 32 वन ज़ा 32, तो 11 में से 2 गए 9, देन 5 में से 3 गए 2। ओके, तो 296, यहाँ 6 नीचे उतार लिया। अब ये इससे बड़ा ही है तो आगे ऐसे ही फर्दर चल सकते हैं। 9 पे जाएगा 288, 16 में से 8 के 8, देन वी हैव 0 हेयर। अब 8 जो है वो 32 से छोटा है, तो आप क्या करेंगे, 32 को इस साइड यहाँ पर लिख लेंगे, इसका डिविडेंड बना देंगे। सो एट फोर ज़ा थर्टी टू। एच सी एफ क्या आया आपका, 8 आया। So maximum number of columns in which they can march is 8। तो आंसर है 8 मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम्स। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 4। अब ये थोड़ा सा डिफरेंट है बट इसी तरह का क्वेश्चन जो है वो पेपर में पूछा जाता है 3 टू 4 मार्क्स में। अब यहाँ पर use Euclid's division lemma to show that, क्या करना है यहाँ पर स्क्वायर करना है ऑफ एनी पॉजिटिव इंटीजर। कोई भी जो भी पॉजिटिव इंटीजर लेंगे उसका स्क्वायर करके देखना है किस फॉर्म का आना चाहिए, या तो थ्री एम का फॉर्म का या थ्री एम प्लस वन का, वन का फॉर्म का, मतलब ये दोनों फॉर्म्स ही बननी चाहिए। स्टार्ट करते हैं जैसे पिछला क्वेश्चन किया था। देखो a is equal to b q plus r, यही कहता है यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिथम। आर की वैल्यू 0 और बी के बीच में लाई करती है।
यहाँ बी की वैल्यू क्या है, थ्री है, ठीक है, और आर की वैल्यू पॉसिबल वैल्यूज़ क्या बनेंगे, ज़ीरो वन टू, क्योंकि ज़ीरो और थ्री के बीच में है तो ज़ीरो वन टू इसकी पॉसिबल वैल्यूज़ हैं। इसको पुट करेंगे, पुट करने के बाद ए की पॉसिबल वैल्यू क्या बनी, three Q, then three Q plus one, three Q plus two. ये मैं इसमें पुट करती हूँ, ये जो ए है, ये A is equals to three Q plus R बन जाता है ना। तो जब आप आर की वैल्यू ज़ीरो पुट करोगे तो थ्री क्यू रह जाएगा, आर की वैल्यू वन पुट करोगे तो थ्री क्यू प्लस वन बन जाएगा, आर की वैल्यू टू पुट करोगे तो थ्री क्यू प्लस टू बन जाएगा। तो ये तीन केस हैं अब हमारे पास। केस नंबर वन, जब ए की वैल्यू थ्री क्यू है, अब क्या बोला था, क्या करना है, स्क्वायर करना है। स्क्वायर करो दोनों साइड्स को, A square is equal to nine Q square बन गया। अब किस फॉर्म का बनाना है, या तो थ्री एम का या थ्री एम प्लस वन का फॉर्म का। क्या करो, थ्री कॉमन ले सकते हो, थ्री बाहर ले लोगे तो अंदर क्या आ जाएगा, थ्री क्यू स्क्वायर आ जाएगा। इसको मान लो एम, ये थ्री एम की फॉर्म का बन गया, ठीक है। Next case number two, A की वैल्यू थ्री क्यू प्लस वन है, इसका स्क्वायर करो, ये स्क्वायर कर दिया मैंने, थ्री क्यू प्लस वन का whole square, A plus B whole square का ओपन कर लो, A square plus B square plus two A B. यहाँ पर देखो A square plus two A B plus B square, यही फॉर्मूला होता है A plus B whole square का। थ्री क्यू का whole square nine Q square, two A B बन गया two into three six Q, ठीक है, प्लस वन का स्क्वायर वन आ गया। अब इसको किस फॉर्मेट का बनाना है, या तो इस फॉर्मेट का या इस फॉर्मेट का, ठीक है। अब देखो इन दोनों में से मैं कॉमन ले सकती हूँ कुछ, बिल्कुल ले सकती हूँ, बट क्यू कॉमन नहीं लेना क्योंकि मुझे थ्री, थ्री के साथ कुछ चाहिए नहीं ना, थ्री के साथ एम लगाना है मुझे। तो थ्री मैंने कॉमन ले लिया, अंदर आ गया three Q square plus two Q, ठीक है, साथ में प्लस वन आ गया। ये क्या है बन गया, एम बन गया, तो क्या बन गया, किस फॉर्मेट का बन गया, थ्री एम प्लस वन। जिसको भी आप एम मान रहे हो उसको अपने साइड पे लिखना भी है कि एम की वैल्यू यहाँ पर क्या है। जैसे यहाँ पर क्या थी, थ्री क्यू स्क्वायर थी, यहाँ पर क्या है, three Q square plus two Q है, ठीक है। Case number three same way से सॉल्व करना है। स्क्वायरिंग करी, स्क्वायरिंग करने पे थ्री क्यू का स्क्वायर नाइन क्यू स्क्वायर आ गया, फिर टू ए बी बनाना है, two into three six, six into two twelve, ठीक है, प्लस टू का स्क्वायर फोर आ गया। अब यहाँ देखो क्या ट्विस्ट है, यहाँ आ गया फोर, यहाँ क्या है ट्वेल्व, यहाँ क्या है नाइन। अब मुझे थ्री के ही फैक्टर में देखना है तो मैं ये फोर को थ्री प्लस वन लिख दिया। ध्यान से देखो फोर को मैंने कैसे लिखा, थ्री प्लस वन लिख दिया। अब मैं क्या करूँगी, ये जो तीन है इन तीनों में से कुछ ना कुछ कॉमन ले लूँगी, ठीक है। क्या ले लूँगी कॉमन, थ्री कॉमन आ जाएगा, अंदर क्या बचा थ्री क्यू स्क्वायर, ये फोर क्यू और ये वन, इसको मान लो एम, ठीक है, तो three M plus one format का बन गया। तो आप किसी भी पॉजिटिव ऑड इंटीजर का जब आप स्क्वायर करते हैं तो वो या तो थ्री एम की फॉर्म का आता है या थ्री एम प्लस वन की फॉर्म का आएगा। तो इस तरह से आपको ये क्वेश्चन को सोल्यूशन देना है।
लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का, fifth question Euclid division lemma के ऊपर बेस्ड। देखो, you use Euclid division lemma to show that. अब यहाँ पर क्या करना है, क्यूब करना है। पिछले क्वेश्चन में क्या किया था, स्क्वायर किया था, यहाँ पर क्यूब करना है पॉजिटिव, अ, इंटीजर का। Is either of the form nine m, nine m plus one, nine m plus eight, या तो नाइन एम की फॉर्म में आएगा, नाइन एम प्लस वन की, या नाइन एम प्लस एट की फॉर्म में आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर a is equal to b q plus r, ठीक है, आर की वैल्यू ज़ीरो और बी के बीच में लाई कर रही है, तो बी की वैल्यू यहाँ पर क्या लेंगे, थ्री लेंगे, और आर की वैल्यू ज़ीरो वन टू आएगी। पता चल जाएगा आपको क्यों थ्री क्यू ली है। ए की पॉसिबल वैल्यूज़ क्या हैं, three, three q plus one, three q plus two आ गई, सेम पिछले क्वेश्चन की तरह, ठीक है। अब फ़र्क सिर्फ इतना है, पिछले क्वेश्चन में हमने स्क्वायरिंग की थी, यहाँ पर हम क्यूबिंग करेंगे। यहाँ पर फर्स्ट पे a is equal to three q, first case cubing करी तो ट्वेंटी सेवन क्यू क्यूब बन गया, ठीक है। अगर अब मैं यहाँ पर वैल्यू कोई और लेती, क्योंकि मुझे पता है कि थ्री का स्क्वायर नाइन होता है और थ्री का क्यूब क्या होता है, ट्वेंटी सेवन होता है। सो नाइन मैं बाहर ले लूँगी, अंदर क्या आ जाएगा, थ्री क्यू का क्यूब आ जाएगा। अब ये क्या है, एम बन जाएगा, ये नाइन एम की फॉर्म में बन गया, क्योंकि मुझे किसी भी तरीके से ये nine m, nine m plus one, nine m plus eight बनाना है, ठीक है। केस नंबर टू, ए की वैल्यू थ्री क्यू प्लस वन ली, यहाँ पर ए क्यूब खोला, थ्री क्यू प्लस वन। अब a plus b whole cube का फॉर्मूला क्या होता है, ये मैं यहाँ पर लिख रही हूँ, सिंपल फॉर्मूला होता है a cube plus b cube plus three a b into a plus b. इसमें देखो पुट करके, अब ए क्या है, थ्री क्यू है, बी क्या है, वन है। थ्री क्यू का cube twenty seven q cube one आ गया। देन यहाँ पर three a b, three into three nine q into three q plus one, open करो ब्रैकेट को, twenty seven q square plus nine q आ गया। ये मेरे पास आ गया, यहाँ तक मैं पहुँच गई। अब मुझे दिख रहा है ये वन साथ में दिख रहा है, वन को सेपरेट कर लेती हूँ, इन तीनों को एक साथ रख लिया, यहाँ रख लिया। इन तीनों को देखो, इन तीनों में से क्या कॉमन आ सकता है, नाइन कॉमन आ सकता है। अंदर क्या रह गया, three q cube plus three q square plus q, तो ये क्या बन गया एम, तो ये नाइन एम प्लस वन की फॉर्म का बन गया, ठीक है। Case number three same way से सॉल्व करना है, a cube is equal to three q plus two का होल क्यूब। उसके बाद इसका क्यूब ओपन किया मैंने, ठीक है, मैं यहाँ तक पहुँच गई, twenty seven q cube plus eight plus fifty four q square plus thirty six q. अब ये एट मुझे दिख रहा है तो मुझे पता है नाइन एम प्लस एट किसी तरीके से बन सकता है। एट को सेपरेट रख लिया, ये तीनों को इकट्ठा कर लिया, इन तीनों में से नाइन कॉमन ले लो, अंदर क्या बच गया, थ्री क्यू क्यूब, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, सिक्स क्यू स्क्वायर आ गया और नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, फोर क्यू आ गया। ये पूरे को क्या मान लो एम, तो नाइन एम प्लस एट की फॉर्म का बन गया। तो कोई भी आप जब पॉजिटिव इंटीजर ऑड इंटीजर का आप कर रहे हो, पॉजिटिव इंटीजर का कर रहे हो, तो आपके पास क्या बन रहा है, या तो नाइन एम का बन रहा है फॉर्म का, या नाइन एम प्लस वन का, या नाइन एम प्लस एट का। इसी तरीके से आपको किसी भी तरीके से ये क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे जा सकते हैं।
तो नेक्स्ट है हमारी exercise 1.2। इसका फर्स्ट क्वेश्चन है express each number as a product of its prime factors. बहुत सारे क्वेश्चंस इस एक्सरसाइज में से पूछे जाते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन में हमें हर नंबर को उसके प्राइम फैक्टर्स में स्प्लिट करना है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं 140 से। तो 140 को हमने करना है। तो 140 2 पे जाएगा, 70, देन 2 पे 35, आगे नहीं जाएगा, 3 पे भी नहीं जाएगा, 5 7 7 1। ये तो आपको छोटी क्लासेस से पता है। सो 140 को हमने ब्रेक किया है 2 into two into five into seven. तो ये आपका आंसर है। यहाँ आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, 2 का square into five into seven, same thing है, राइट। देन आ गया नेक्स्ट 156। 156 को 2 के टेबल पे स्टार्ट करेंगे। टू एट ज़ा, सॉरी, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू थ्री ज़ा नाइन ज़ा। देन किस पे जाएगा? 3 पे जाएगा, 13 13 1, ठीक है। तो इसको हमने 156 को ब्रेक किया है 2 into two into three into thirteen, right. Next है 3825। इसको हम करेंगे सबसे पहले 3 के टेबल पे, 3 8 2 5, 3 1 ज़ा 3, 3 2 ज़ा 6, 22 बच गए, 7 ज़ा 21 और 5 ज़ा। देन फिर से 3 पे करके देखते हैं, 3 4 ज़ा 12, देन 3 2 ज़ा 6, देन 3 5 ज़ा 15। अब ये नहीं जाएगा 3 पे, अब इसको 5 पे करना पड़ेगा। 5 8 ज़ा 40, देन 5 5 ज़ा 25, ठीक है। देन 5 पे फिर से जाएगा, 5 1 ज़ा 5, 35 रह गया, 17, सो 17 1 ज़ा 17। तो इसको हमने ब्रेक किया है 3 into three into five into five into seventeen. So ये आ गया 3825 को, राइट। नेक्स्ट आ गया 5005। तो ये ना तो 2 पे जाएगा ना 3 पे जाएगा, सीधा 5 पे जाएगा सबसे पहले। सो 5 पे करेंगे 1001। अब ये किस पे जाएगा? 7 पे चेक करो, 7 वन ज़ा 7, ठीक है। देन 3 बच गए 30, 4 ज़ा 28, 2 बच गए 21, 3 ज़ा 21, ठीक है। अब ये 7 पे भी नहीं जाएगा, 11 पे जाएगा। 11 वन ज़ा 11, 11 थ्री ज़ा 13, 33। तो ये अब 13 पे जाएगा। So we have breaken, uh, broken to 5005 को हमने किस में स्प्लिट किया है, 5 into seven into eleven into thirteen, ठीक है। लास्ट है आपका 7429। तो पहले तो 2 पे तो नहीं जाएगा, 3 पे भी नहीं जाएगा। ये एक्चुअली ये जो नंबर है ये सीधा डायरेक्टली आपका 17 पे जाएगा, इससे पहले किसी भी नंबर पे नहीं जाएगा, आप चेक कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं 17।
फोर ज़ा सिक्सटी एट, ठीक है, सिक्स बच गया sixty two, sixty two, seventeen three ज़ा फिफ्टी वन एंड सेवन ज़ा one hundred nineteen, four thirty seven हो गया। देन फोर थर्टी सेवन, अब ये नाइनटीन पे जाएगा, नाइनटीन टू ज़ा थर्टी एट और नाइनटीन थ्री ज़ा फिफ्टी सेवन, सो लास्ट जाएगा ट्वेंटी थ्री पे। तो इसके प्राइम फैक्टर्स हैं सेवन फोर टू नाइन को सेवनटीन इंटू नाइनटीन इंटू ट्वेंटी थ्री, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर टू। अब यहाँ पर फाइंड आउट करना है एच सी एफ और L C M of following pair of integers और फिर वेरिफिकेशन करनी है that H C M multiply by H C F is equal to product of the numbers. ये बेसिकली फॉर्मूला भी होता है, कभी-कभी इसके बेसिस पे क्वेश्चंस भी आपको आ जाते हैं। L C M multiply by H C F is equal to product of two numbers. तो how to find L C M and H C F first. तो सबसे पहले ये जो नंबर्स आपको गिवन है split it into the prime factors. तो ट्वेंटी सिक्स को कैसे स्प्लिट करेंगे? सो टू इंटू थर्टीन। आप चाहे दूसरे फॉर्मेट में जैसे पहले क्वेश्चन में किया वैसे भी करके देख सकते हैं या डायरेक्टली भी इस तरह से लिख सकते हैं। देन नाइन्टी वन को सेवन मल्टीप्लाई बाय थर्टीन, ये आ गया। अब हमने निकालना है सबसे पहले एच सी एफ। एच सी एफ में दो कंडीशंस आप लोगों ने याद रखनी है। सबसे पहली कि एच सी एफ निकालने के लिए जो भी आप नंबर लें वो दोनों में प्रेजेंट होना चाहिए, ठीक है, दोनों में प्रेजेंट होना चाहिए वो नंबर। जैसे देखो यहाँ पर थर्टीन दोनों में कॉमन है, टू और सेवन नहीं है एक दूसरे में, तो हम ये नंबर्स नहीं लेंगे। तो एच सी एफ क्या हो जाएगा, थर्टीन आ जाएगा। और दूसरी कंडीशन आपने ये देखनी है कि जो भी आप नंबर लें उसकी छोटी पावर लेनी है। यहाँ तो छोटी पावर है ही नहीं ना, सेम ही पावर है, थर्टीन की पावर वन है, थर्टीन की पावर वन है, सो इसलिए थर्टीन ही ले लिया, ठीक है। अगर किसी केस में जैसे यहाँ पर थर्टीन की पावर टू होता तो एच सी एफ के केस में आप छोटी पावर लेते हैं, थर्टीन की पावर जैसे वन लेते हैं, ठीक है। वो जब आएगा तो मैं आपको बता दूंगी। दो कंडीशंस रिमेंबर रखनी है। सबसे फर्स्ट, जो भी आप नंबर लें उसको आपने देखना है कि वो दोनों में प्रेजेंट हो और जो नंबर लेना है उसकी छोटी पावर लेनी है। ये होता है एच सी एफ। एल सी एम के केस में उल्टा, एल सी एम के केस में आपने सभी नंबर्स लेने होते हैं, चाहे वो एक दूसरे में प्रेजेंट हैं या नहीं है, और जो भी नंबर लेना है उसकी बड़ी पावर लेनी है, ठीक है। अब यहाँ पर बड़ी पावर का तो कोई सीन ही नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर आप क्या लेंगे, टू भी लेंगे, सेवन भी लेंगे और साथ में थर्टीन भी लेंगे, बट जो कॉमन नंबर है वो आपको एक ही बार लेना है। तो ये आ गया two into seven into thirteen, तो ये बनेगा वन हंड्रेड एट्टी टू। तो ये आ गया एल सी एम इसका।
अब हमें वेरिफिकेशन कैसे करनी है, वैसे करनी है। सो लेफ्ट हैंड साइड पहले कैलकुलेट करते हैं, LCM multiply by HCF, LCM multiply by HCF. LCM कितना निकाला, 182, एचसीएफ कितना निकाला, 13। मल्टीप्लाई करेंगे तो you will get 2366, ये आ जाएगा आपका। अब राइट हैंड साइड वेरीफाई करते हैं। राइट हैंड साइड में क्या लिखा है, product, product of two numbers. तो दो नंबर्स कौन से थे, 26 और 91। दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो you will get 2366। तो आप लिखेंगे yes it's verified, right. Next part है इसका 510 और 92। सबसे पहले हमें इसको प्राइम फैक्टर्स में ब्रेकअप करना होगा। तो ये मैंने इसको स्प्लिट कर लिया है, two into three into five into seventeen और 92 का बन गया है two into two into twenty three, ठीक है। अब इसको हम थोड़ा सा चेंज करके लिखेंगे। यहाँ पर जो 2 है वो दो बार है तो 2 का स्क्वायर लिख लेते हैं इंटू ट्वेंटी थ्री ताकि समझ आ जाए। अब आप निकालिए सबसे पहले एच सी एफ। तो एच सी एफ में कॉमन नंबर लेना है दोनों में और जो भी नंबर लेना है उसकी छोटी पावर लेनी है। यहाँ पर चेक करो, 2 दोनों में है और 2 की पावर यहाँ क्या है, 1 है और यहाँ क्या है, 2 है। सो वी विल टेक 2 की पावर 1, छोटी पावर लेनी है। बाकी और कोई नंबर दोनों में कॉमन ही नहीं है। सो एच सी एफ कितना आ गया, 2 आ गया। देन एल सी एम, एल सी एम में सभी नंबर्स लेने हैं और जो नंबर लेना है उसकी बड़ी पावर लेनी है। तो 2 लेनी है तो 2 की बड़ी पावर यानी कि 2 की पावर 2 लेंगे, मल्टीप्लाई बाय 3, फिर 5, फिर 17 और साथ में 23, जो भी नंबर्स हैं सभी ले लेने हैं। इनको आप मल्टीप्लाई करेंगे so you will get 2 3 4 6 0, ये आ जाएगा मल्टीप्लाई करके। अब इसकी वेरिफिकेशन करनी है फिर से हमें। सो वेरिफिकेशन के लिए सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड निकालेंगे, H C F multiply by L C M, ये क्या आ जाएगा, H C F multiply by L C M two into two three four six zero, इसको मल्टीप्लाई करेंगे 4 6 9 2 0 आ जाएगा, ठीक है। Then we have to verify on the right hand side also. तो राइट हैंड साइड में आपने क्या कैलकुलेट करना है, प्रोडक्ट कैलकुलेट करना है। तो 510 मल्टीप्लाई बाय 92, मल्टीप्लाई करने पे आपका सेम आंसर आएगा 46920। सो यस इट्स वेरीफाइड। इसमें एक तीसरा पार्ट भी है 336 एंड 54। प्रैक्टिस के लिए देखिए 336 को ब्रेक किया है, 2 की पावर 4 बनी यहाँ पर और 7 और 3 साथ में, और 54 को ब्रेक किया तो 2 इंटू थ्री की पावर 3 बन गई। अब एच सी एफ में क्या करना है, कॉमन नंबर लेना है, 2 दोनों में है तो 2 की छोटी पावर लेनी है, तो 2 की छोटी पावर है 2 की पावर 1, 3 भी दोनों में है सो 3 की पावर यहाँ छोटी है तो 3 की पावर 1 लेंगे। सो 2 इंटू थ्री कितना हो गया, 6 आ गया, एच सी एफ 6 आ गया। एल सी एम लेंगे, 2 दोनों में है सो 2 की पावर बड़ी वाली लेनी है, 2 की पावर 4 ले ली, मल्टीप्लाई बाय थ्री की पावर बड़ी लेनी है तो थ्री की पावर थ्री ले ली और साथ में क्या नंबर है, सेवन नंबर है। सो टू की पावर फोर सिक्सटीन इंटू थ्री की पावर थ्री ट्वेंटी सेवन और साथ में सेवन, इन सभी को मल्टीप्लाई करने पे थ्री ज़ीरो टू फोर आएगा। ठीक है, अब वेरिफिकेशन करनी है। एल एच एस में H C F multiply by L C M यानी कि three zero two four multiply by six, तो वो कितना हो जाएगा one eight one double four. तो ये आर एच एस में क्या करना है, प्रोडक्ट करना है दोनों नंबर्स का, वो भी क्या आ रहा है, सेम आ रहा है। तो इस तरह से आपको वेरिफिकेशन भी कर सकते हैं आप। नेक्स्ट है हमारा question number three, find H C F and L C M of the following integers by applying the prime factorization method. ठीक है, तो सबसे पहले नंबर्स दे रखे हैं तीन, इनको हम प्राइम फैक्टर्स में स्प्लिट करेंगे। ट्वेल्व को कैसे करेंगे, two into two into three आ गया। देन फिफ्टीन को three into five, then twenty one को थ्री इंटू सेवन। तो ये स्प्लिट हो गया प्राइम फैक्टर्स में। अब हम इसको क्या कैलकुलेट करना है, H C F. H C F में वो नंबर लेना है जो सभी में है, तो थ्री सभी में है, सो एच सी एफ आ गया इसका थ्री। देन एल सी एम सारे नंबर्स लेने हैं, तो टू की पावर क्या लेंगे, टू लेंगे क्योंकि यहाँ पर टू की पावर टू है। थ्री की पावर सभी में वन ही है तो थ्री ले लेंगे, साथ में फाइव और साथ में सेवन। इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा four into three into five into seven, twelve five ज़ा सिक्सटी, सिक्सटी सेवन ज़ा four hundred twenty. So four hundred twenty is the L C M. Next आ गया आपका सेवनटीन, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी नाइन। ठीक है, तो seventeen is already a prime number, तो सेवनटीन मल्टीप्लाई बाय वन, ट्वेंटी थ्री भी प्राइम नंबर है, twenty three multiply by one, twenty nine भी प्राइम नंबर है, twenty nine multiply by one. So H C F, अब एच सी एफ में कॉमन क्या है सभी में, वन कॉमन है। ठीक है, तो अगर किसी का कोई कॉमन फैक्टर नहीं भी है तो उसका वन जो है वो कॉमन फैक्टर होता है। Then L C M, L C M is seventeen into twenty three into twenty nine, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे, so we will get one one three three nine multiply करने पे। तो this is the L C M of seventeen, twenty three and twenty nine. Next है एट, नाइन एंड ट्वेंटी फाइव। तो एट को ब्रेक करेंगे पहले, टू इंटू टू इंटू टू यानी कि टू की पावर थ्री, नाइन को ब्रेक करेंगे थ्री इंटू थ्री यानी कि थ्री का स्क्वायर, और ट्वेंटी फाइव को करेंगे तो फाइव इंटू फाइव यानी कि फाइव का स्क्वायर। ठीक है, अब यहाँ से सबसे पहले एच सी एफ निकालना है, तो कोई भी नंबर कॉमन नहीं है, तो मैंने बताया था कि सबका जो होता है वो वन क्या होता है, कॉमन होता है, सभी का फैक्टर होता है, तो वन क्या है इसका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है। देन एल सी एम, एल सी एम निकालेंगे, टू की पावर थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री की पावर टू और फाइव की पावर टू।
Eight into nine into twenty five. So we will get eighteen hundred as the LCM of this question. तो नेक्स्ट क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं सबसे पहले। Given that HCF of, तो दो नंबर्स हमें गिवन है तीन सौ छः और सिक्स हंड्रेड फिफ्टी सेवन, इन दोनों का जो एच सी एफ है वो हमें गिवन है नाइन है। हमें इन दोनों का, का एल सी एम फाइंड आउट करना है। तो हम फॉर्मूला यूज़ करेंगे HCF multiply by LCM is equal to product of two numbers. ठीक है, तो एच सी एफ क्या है आपको नाइन, एल सी एम आपको कैलकुलेट करना है। प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स का मतलब three hundred six multiply by six hundred fifty seven. LCM को ऐसे ही रहने देते हैं, इस नाइन को इधर डिवाइड कर लेते हैं। Three hundred six multiply by six hundred fifty seven divided by nine, ये कट जाएगा, नाइन वन ज़ा नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स। तो thirty four multiply by six hundred fifty seven will be double two double three eight. तो टू टू थ्री थ्री एट जो है वो इसका एलसीएम है। तो कभी भी ऐसा हो दो नंबर्स गिवन हो, एचसीएफ या एलसीएम में से एक चीज़ गिवन हो, तो आप इस फॉर्मूला को यूज़ करके दूसरी चीज़ को कैलकुलेट कर सकते हो। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, ये आपको बहुत बार एक या दो नंबर में पूछा जाता है। चेक वेदर सिक्स की power n can end with digit zero for any natural number. तो सबसे पहले जो भी आपको नंबर गिवन होगा उसकी आपने प्राइम फैक्टराइजेशन तोड़कर देखनी है। सिक्स की पावर को तोड़ो तो टू इंटू थ्री की पावर एन हो जाएगा। कभी भी याद रखना किसी भी डिजिट को एंड विद डिजिट ज़ीरो के साथ, मतलब कोई भी जो नंबर है वो डिजिट ज़ीरो से एंड तभी होगा जब उसमें इस तरह की कॉम्पोजिशन होती है, मतलब टू की पावर होनी चाहिए और फाइव की पावर होनी चाहिए, तभी वो जो मिलाकर है वो ज़ीरो से एंड हो सकता है। अब आप इसमें देख सकते हैं टू की तो पावर है बट साथ में थ्री की पावर है, नॉट फाइव की पावर है, इसीलिए जो सिक्स की पावर एन है that can not end with digit zero. तो आपने ये जो थोड़ी सी स्टोरी है आपको लिखकर आनी होगी। आप जैसे सिक्स की पावर एन की जगह पर ट्वेल्व की पावर एन है, या आप मान लो चलो फिफ्टीन की पावर एन है, तो फिफ्टीन को अगर तोड़ोगे तो थ्री इंटू फाइव की पावर एन हो जाएगा। फाइव की पावर तो है बट टू की पावर नहीं है, तो एंड विद डिजिट ज़ीरो नहीं होगा। तो आपने लिख कर आना है, in order to end with digit zero prime factorization should contain two की पावर एम, फाइव की पावर एन। प्राइम फैक्टराइजेशन जो होनी चाहिए should be of the form, contain नहीं लिखो, should be of the form two की पावर एम, फाइव की पावर एन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, एक्सप्लेन वाई। ये आपको दो नंबर्स गिवन है इस फॉर्मेट में, ठीक है, आपको शो करना है कि ये कंपोजिट नंबर्स हैं। तो कंपोजिट नंबर्स वो नंबर होते हैं जिनका वन या अपने आप से अलावा कोई और अदर फैक्टर होता है। जैसे मैं एग्जांपल लेती हूँ, जैसे फोर है तो फोर के कौन कौन से फैक्टर हैं? वन है, टू है और वो खुद अपना है। मतलब वन और फोर के अलावा उसको और कौन सा फैक्टर है? टू फैक्टर है। जब ऐसा कोई नंबर होता है अपने अलावा और वन के अलावा अगर और कोई उसका फैक्टर है तो that is known to be a composite number. Check कर लेते हैं, seven into eleven into thirteen plus thirteen, तो थर्टीन मैंने कॉमन ले लिया, अंदर क्या बचा? Seven into eleven into one plus one, ठीक है, थर्टीन बाहर आ गया ना, तो यहाँ पर seven into eleven seventy seven हो गया, सेवेंटी सेवन प्लस वन कितना हो गया? सेवेंटी एट हो गया। अब सेवेंटी एट की प्राइम फैक्टराइजेशन बनाकर देखो तो two into two into thirteen बनेगी, यानी कि अपने अलावा और वन के अलावा इसके और भी फैक्टर्स हैं, यानी कि टू और थर्टीन फैक्टर्स हैं। तो this is a composite number. Thirteen एक प्राइम नंबर है बट सेवेंटी एट एक कंपोजिट नंबर है। तो जब भी कंपोजिट नंबर को किसी प्राइम नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो answer is always a composite number. तो hence proved this is a composite number, ये कंपोजिट नंबर है। नेक्स्ट वाला भी चेक कर लो, seven into six into five into four into three into two into one plus five, तो फाइव कॉमन ले लिया तो seven into six into five की जगह पे वन आ जाएगा, four into three into two into one plus one, five क्योंकि कॉमन ले लिया वो बाहर आ गया है। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो वन थाउजेंड एट आएगा प्लस वन, वन थाउजेंड नाइन। अब फाइव तो एक प्राइम नंबर है बट फाइव वन थाउजेंड नाइन जो है वो एक कंपोजिट नंबर है। So multiply the prime number with composite number, answer is always a composite number. So hence it is a composite number. ये इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है। देखो इस क्वेश्चन में क्या है, there is a circular path around a sports field. दो पर्सनस हैं सोनिया एंड रवि। सोनिया को 18 मिनट्स लगते हैं to drive one round and Ravi takes 12 minutes for the same. Suppose वो स्टार्ट कर रहे हैं सेम पॉइंट से सेम टाइम पे, goes in the same direction. After how many minutes they will meet again at the starting point. तो कब मिलेंगे अब दोबारा वो स्टार्टिंग पॉइंट पे। तो इसमें हम एलसीएम लेंगे 18 और 12 का। 18 को मैंने स्प्लिट देखो कर लिया है two into three into three, यानी कि टू इंटू थ्री की पावर टू हो गया, और 12 को किया है तो two into two into three, यानी कि टू की power two into three. LCM लिए लेना है तो बड़ी पावर लेनी होगी, तो टू की बड़ी पावर है टू, थ्री की बड़ी पावर भी है टू, तो फोर इंटू नाइन कितना हो गया थर्टी सिक्स। आंसर कैसे लिख कर आना है, Sonia and Ravi will meet again after thirty six minutes at the starting point. तो ये लाइन आपको इस तरह से लिख कर आनी है।